किसी भी रेफरेंस इमेज का कलर हमें अपनी फ़ाइल में लगाना हो तो कैसे लगाएं? देखो सबसे बेस्ट ऑप्शन तो यहीं पे होता है, अगर आपके पास लेटेस्ट वाला है 3dsmax, अगर लेटेस्ट वाले में देखो फाइल मेन्यू मिलता है यहाँ पर, ठीक है, व्यू फाइल करके, view file, view image file करके ऑप्शन मिल जाता है। लेटेस्ट में भी मिलता है व्यू इमेज फाइल, और मैं एक एटीन में भी दिखा देता हूँ। फाइल मेन्यू है तो इसके अंदर भी आपको मिल जाएगा यहाँ पर ऑप्शन व्यू इमेज फाइल करके, ठीक है। इधर से आप कोई भी इमेज है यहाँ से इमेज को लोड कर सकते हो, जैसे कि download फाइल, जैसे कोई भी इमेज हो, कोई भी कोई भी कोई भी इमेज हो तो उसको भी लोड कर सकते हो। उसको अंदर से पिक करना है आपको टेक्स्ट material यानी कलर अगर आपको लेना है, जैसे एज it is ऐसा कुछ कलर चाहिए, अगर आपको कलर ऐसे सर्च करने में ढूंढने में कोई दिक्कतें आ रही है तो इस तरीके से निकालना काफ़ी ईजी हो जाता है। समझ लो आपको एज it is पीले कलर का ये कलर चाहिए, थोड़ा सा ऊपर नीचे होता है क्योंकि इधर पे क्या शेड्स होते हैं ना, इधर इधर पे काफ़ी ब्राइट आ रहा है, इधर डार्क आ रहा है, इसलिए ध्यान देना है। अगर आपको डार्क वाला थोड़ा चाहिए तो ये, थोड़ा ब्राइट वाला चाहिए तो यहाँ पर है, तो उसके हिसाब से आपको पिकर भी वहाँ पर लगाना पड़ेगा। उधर थोड़ा ब्राइट वाला है, ठीक है, और यहाँ पर आप देख सकते हो थोड़ा सा डार्क वाला आ जाएगा, डार्क टोन में आ जाएगा पिक में, ठीक है। अगर इमेज में भी आप ले रहे हो तो इमेज में आपको देखना है कि आप कौन सा वाला टोन में, अगर ये भी ले रहे हो तो आपको कौन सा वाला लेना है। जैसे कि मैं अगर अगर मैं लेता हूँ तो मैं कौन सा लेता हूँ, जैसे कि अगर मेरे को अगर लेना है तो मैं थोड़ा, अगर मेरे को चाहिए कि हाँ मैं अगर लाइट डालूंगा थोड़ा ब्राइट होने वाला ही है, तो थोड़ा सा डार्क टोन में ले लेता हूँ, थोड़ा एक्यूरेट वही कलर में आ जाता है जैसे कलर होगा उधर पे, क्योंकि लाइट पड़ रही है इधर ब्राइट हुआ है, ठीक है, लाइट पड़ रही है इधर तो उसका कलर ऑलमोस्ट उसके आसपास में होगा मेरे ख्याल से, तो यही ले लेता हूँ मैं। तो ऐसा कुछ मेरा सीन रहता है, ठीक है। जैसे इसके अंदर से भी मेरे को इसके अंदर लेना है, जैसे कि इसमें देखो इधर वाइट टोन आ रहा है, इधर ब्राउन टोन आ रहा है, तो मैं सीधा material में चले गया, मेरे को कलर चाहिए इसमें से, तो मैं सिर्फ कलर कौन सा, ये ब्राइट वाला लूँगा, नहीं मैं थोड़ा डार्क वाला लूँगा। तो उससे क्या है कि क्योंकि यहाँ पर लाइट आ रही है ना, राइट, यहाँ पर लाइट आ रही है, हम जो एक्चुअल कलर डाला होगा तो ये कलर डाला होगा थोड़ा डार्क में, या फिर डार्क और और वाइट के बीच में का जो कलर है वो कलर लेना चाहिए, तो वो आपको एक्यूरेट मिलता है जैसा इसके अंदर डाला होगा, ठीक है। कुछ हद तक ऊपर नीचे हो सकता है, मगर फिर भी काफ़ी हद तक आपको सिमिलर मिल जाता है। नहीं तो क्या कि आपको सर्च करने में काफ़ी दिक्कत हो जाती है, ढूंढना में बहुत मुश्किल हो जाता है इस कलर में से इस कलर को फाइंड करना, इसलिए पिकर से आसानी से आप पिक कर सकते हो। ये आ गया एक्यूरेट, उसके आसपास में कलर आपको मिल जाते हैं। अभी ये जैसे कि मैंने इसके अंदर फाइल मेन्यू में, अगर जैसे कि आप यूज़ कर रहे हो एक बहुत पुराना वर्जन 2014, तो उसके अंदर आपको फाइल मेन्यू दिखता नहीं है, आपको 14 में फाइल मेन्यू दिखेगा ही नहीं, फाइल मेन्यू आपको ऐड करना पड़ता है अलग से। 14 के लिए फाइल मेन्यू आपको मिलेगा नहीं, आपको जाके इधर पे क्लिक करना पड़ता है, ये ये एक शॉर्टकट रहता था पहले पहले बार, मगर इधर पे I think so इधर पे व्यू इमेज का कोई ऑप्शंस मुझे नज़र नहीं आ रही है। ओपन के अंदर शायद से मिल जाए, नहीं है इधर पे। इधर पे आपको इंपोर्ट में भी हमको ओपन इमेज का ऐसा कुछ ऑप्शन नहीं मिल रहा है, मैनेज के अंदर भी ऐसा कुछ ऑप्शन नहीं मिल रहा है, रेफरेंस के अंदर भी ऐसा ओपन इमेज का ऑप्शन मुझे दिख ही नहीं रहा है यहाँ पर। तो फिर कैसे करेंगे, ठीक है, तो आपको फाइल मेन्यू ऐड करना ही पड़ेगा। अगर आपको फाइल, फाइल जो व्यू फाइल अगर आपको ऑप्शन चाहिए वाला, तो आपको कैसे करना होगा, कस्टमाइज यूज़र इंटरफेस में चले जाइए। कस्टमाइज यूज़र इंटरफेस में जाओगे तो फिर आपको देखो यहाँ पर मेन्यू वाला ऑप्शन आता है, मेन्यू टैब आता है जिसे बोलते हैं, ठीक है। इधर पे कीबोर्ड और mouse and tool bar and quads and menu and colour का टैब दिखता है यहाँ पर, मगर फिलहाल उसमें टैब को छोड़ो मार्गोली। अभी देखो यहाँ पर नीचे की तरफ अगर आपको दिखाओ इस जगह पे, यहाँ पर है देखो मेन्यू इधर पे, ठीक है। और इधर पे देखो ये जो देख रहे हो यहाँ पर मैंने ऐड किया हुआ, इधर पे मैंने इसको ऐड किया हुआ, वो बहुत बड़े मेरे को दिख रहे हैं और हाँ, तो यहाँ पर मैंने इसको ऐड किया हो, यहाँ पर देख सकते हो फाइल मेन्यू को मैंने ऐड किया हो, ठीक है। तो ये फाइल मेन्यू को ऐड करके रखा हूँ, यहाँ से मैं कहाँ से लिया हूँ, मैंने इस जगह से लिया हूँ। अब जैसे कि अब मैंने इसको निकाल दिया, अगर ये फाइल मेन्यू को मैंने यहाँ से निकालना चाहता हूँ तो मैं निकाल भी सकता हूँ, अगर डिलीट कर लूँगा डिलीट मेन्यू, तो यहाँ से देखो मेरा ये मेन्यू डिलीट हो जाएगा, देखो अभी है ही नहीं। अब मेरे को फिर से दोबारा ऐड करना है, वो दिखा देता हूँ कैसे ऐड करता हूँ। यहाँ पर देख सकते हो, यहाँ पर जाना है, आपको लिखना है एफ, एफ टाइप करना है, सिर्फ एफ नंबर का एफ, कीबोर्ड से एफ भी टाइप करो ईजी पड़ेगा, नहीं तो आपको सर्च करना पड़ेगा एफ नंबर में फाइल मेन्यू किधर है, फाइल किधर है। बस एफ टाइप करो तो आपको फाइल का एक अलग से दिख जाएगा। बस इधर पे सिलेक्ट करना है, फिर एफ ही टाइप करना है एक बार, तो आपको फाइल करके एक दिखेगा फाइल के नाम से, तो उसको आपको ड्रैग करके यहाँ पर ले लेना है एडिट के ऊपर जस्ट। तो यहाँ पर आपको देखो ये फाइल मेन्यू ऐड हो गया, फिर इसको क्लोज कर देना है, तो आपके पास एक फाइल मेन्यू आ जाएगी। फिर यहाँ से व्यू इमेज कर सकते हो, और जिसके पास नहीं आ रहा है उसके लिए मैं बोल रहा हूँ, जिसमें फाइल मेन्यू नहीं दिख रहा है, जिनके 3dsmax में नज़र नहीं आ रहा है, उन लोगों के लिए ये ऑप्शन है कि आप ऐसे कर सकते हो। इस तरीके से आप इमेज को अपने एज अ रेफरेंस ओपन कर सकते हो। फिर इधर से आपको कोई भी कलर ऐसे सिमिलर आपको चाहिए, जैसे कि मैं अभी इसमें से कलर लेने वाला हूँ, ओपन कर लेते हैं material एडिटर को, ठीक है, ओपन हो गया। जैसे कि अगर मेरे को इसमें से कलर चाहिए, लाइक जैसे ये वाला कलर, तकिए का कलर चाहिए मेरे को, इधर पे सर्च करने में, एक्यूरेट सर्च करने में बहुत दिक्कत हो रही है, अच्छे से पता नहीं चल रहा है, बस पिक कर ले लो। जैसे कि मुझे चाहिए तो मैं इधर से पिक किया तो कुछ हद तक अभी ये ऐसा कलर आ रहा है, ठीक है, क्योंकि इसमें थोड़ा सा डार्क टोन है, थोड़ा सा ब्राइट में जाता है। हाँ अभी एक्यूरेट आ रहा है देखो, ठीक है।
जब तक आपको एक, अभी आप डार्क में तो डार्क दिखेगा, थोड़ा सा ब्राइट में लेके जाऊंगा तो देखो अभी थोड़ा सा थोड़ा सा आया है, मैं थोड़ा सा मेरे को चाहिए ग्रीन कलर मिक्स किया हुआ, ये अभी है, ये थोड़ा एक्यूरेट लग रहा है मुझे, तो ये कलर हो सकता है। अभी वो क्या जब लाइट में आएगा, ब्राइट में आएगा तो थोड़ा उसमें आ जाता है। थोड़ा सा अगर हम लोग को और भी चेकअप कर चेक करना तो हाँ ये भी ठीक है, इसमें थोड़ा सा हाँ ये अभी एक्यूरेट आया, हाँ ये फाइन, यहाँ पर कलर सही दिख रहा है, ठीक है, ये फाइन आया, ठीक है। तो इस तरीके से आप कलर को पिक कर सकते हो पिकर टूल से।
pixelnil.com यहाँ मिलते हैं आपको three model, scene file, texture और tutorials. और भी यहाँ जानने के लिए इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक दिया हुआ है, आप वहाँ पर जाके आप विजिट कर सकते हो।